पोट्स से जुडी किसी भी अपडेट के ये स्पोट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेस्बुक और इंस्सेगाम पेज को भी जरूर फॉलो करें जीत दर्ज करी है मुंबई इंडियन्स के अगेज वो एक धमाकेदार जीती नौविक्टो से वो मैच जीते और केल राहूल के उसमें भी रन थे क्रिस गेल के भी रन थे और मैंग अगरवाल ने एक अच्छी शुरुवात दी थी पर उनकी गेंद बाजी जो है लग रहा है कि वापस ले में आ गई अब उनकी जो गेंद बाजी जो ले में आई वो आई थी आपकी चिन्नई में जहाँ पर विक्टे थोड़ी स्लो थी रवी विश्णोई को फाइनली मौका मिला और उन्होंने अपना काम बखुभी किया अब देखना ये होगा कि क्या पंजाब किंग्स इस मैच में अपनी टीम में कोई बदलाव करते हैं क्योंकि देखिए कंडिशन जो है वो बिलकुल विपरीत है अगर देखा जाए चिन्नई से क्योंकि आप मुंबई खेला था उन्होंने अपना पहला लेग उसके बाद आ दिखा जाए तो बहुत जादा ऐसी कोई फॉर्म उन्होंने दिखाई नहीं है तीन तो उनके डक्स ही है पिछले मैच में अफकॉस उनकी बैटिंग ही नहीं आई पर मुझे लगता है कि पंजाब अपनी बैटिंग में कोई जादा चेंजिस करेगा नहीं और वो बैक जाए उस यूजल फॉर्मुले को अपनाएगा कि यार अपने प्लेयर्स को आपको बैक करना जरूरी है रहा सवाल गेंदबाजी का जाए रिचर्ट्सन और राइली मेरेडित और क्रिस जॉर्डन यह आपके पास तीन तेज गेंदबाज है अब एहमदाबाद की विकेट क कोई एक ऐसा कोई आपके पास यार्ट स्टेक या बेंचमार्क नहीं है जो सालों से चलता आ रहा हो थोड़ा बहुत एहमदाबाद की विकेट हमने देखी है वो देखी थी सहीद मुश्ताक में उसके बाद आपने इंगलेंड का जो दौरा घरेलू इंडिया का इंडिया म जो दोरा हुआ था उसमें थोड़े बहूत तरोटी ट्वैंटी मैचेस मार्च ट्वैंटि मैचेस हुए थे उससे पहले टेस्ट मैचेस हुए थे पर एहमदाबाद में हमने देखा था कि पास्ट बोलर्स जो हैं वो लै में भी थे और उनको विक्टेश जादा मिली थी comparatively spinners से अगर आप के सामने अगर उनको देखे शारदुल ठाकुर उस सीरीज के पांच मैच की सीरीज थी उसके हाइस विकेट टेकर थे उसके बाद अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मार्क वुड भी थे, क्रिस जॉर्डन भी थे और भूवनेश्वर कुमार उसके बाद spinners आये थे और मेरे ख्याल से वाशिंग्टन सुन्दर उसके बाद लीडिंग विकेट टेकिंग जो spinner थे वो थे और शारदुल के अगर आट विक्ते थी तो सुन्दर की चार विक्ते ही थी तो उसमें देखना होगा पंजाब किंग्स को क्या इस टीम में जगा है कि आप दो fast bowlers, दो overseas fast bowlers को आप जगा दे दीजिए हो सकता है क्रिस जॉर्डर और जाये रिचर्डसन दोनों आपको कल या आज खेलते हुए दिख जाए और फाबियन आलन, left arm spinner उनको अफकोस बाहर जाना पड़ सकता है पर ये combination देखना होगा, at least एक fast bowlers पंजाब आड़ करेगा ही करेगा अपनी 11 में, अब देखना होगा कि वो जाये रिचर्डसन होते हैं या फिर क्रिस जॉर्डन होते हैं, क्योंकि क्रिस जॉर्डन ने इस wicket पे बहुत पुरानी बात नहीं है, अभी रिसेंटली खेला भी है, तो क्रिस जॉर्डन को हो सकता है, एक एज मिल जाए, यह रही बात पंजाब की, अब दूसरी तरफ बात करते हैं, कोलकता नाइट राइडर्स की, कोलकता नाइट राइडर्स और इन मॉर्गन ने कप्तानी करी थी उस सीरीज में, तो वो भी इस विकेट से थोड़े बहुत फेमिलियर होंगे, और दिक्कत उनकी उस सीरीज में भी वही आई थी, जो उनकी अभी आ रही है, उनका मिडल ओडर, उनका inconsistent मिडल ओडर, टॉप ओडर की तो जी बात ही छोड़ दीजिए, उन्होंने का कि हमने पहले मैच में रन बना दी है, अब देखते हैं, पांच-छे मैच बाद अगर रन बनाने का मौका मिलता है, opportunity तो कैर हर गेम में उनको मिल रही है, पर अब देखते हैं कि रन बन सकते हैं या नहीं बन सकते हैं, क्या पोलकता नाइट राइडर्स अपना best 11 खिला रहा है, और अगर खिला रहा है, तो क्या उसका order ठीक है, आपका batting का, मुझे लगता है, अगर सुनील नरेन को वही बात है, अगर आप खिला रहे हैं as an all-rounder शाकेप की जगा, तो उनको या तो आप open कराईगे, उनकी batting को आप capitalize करिए, उनकी जो एक batting में थोड़ी बहुत ability है, right at the top, या फिर आप राहूल त्रिफाटी से open कराईए, नितीश राणा को one down खिलाईए, या दोनों में से एक ही को खिलाईए, राहूल त्रिफाटी और नितीश राणा में से, पर ये combinations हैं, और expect कर रहे हैं कि ये batting के लिए ठीक ठाक विक्ते आपको मिलेंगी, अच्छे scores तो एक opportunity आपके पास भी है, आप जाएए डाफा निउस पे, वहाँ पे predictions कीजिए, predictions की भई, कौन हो सकता है इस match का highest wicket taker, जैसे मैंने कहा, कोई तेज गेंदबास निकलेगा, या फिर आपका कोई spinner होगा, क्या वो रवी बिश्नुई हो सकते हैं पंजाब से, या फिर कर दे सकते हैं क्योंकि वो पाउर प्ले में भी डालेंगे, तो यह देखना होगा, चाहिए अगर आपको लगता है वो रवी बिश्नुई होंगे, अगर आपको लगता है कि वो वरुन चक्रवर्ती होंगे, या फिर भई, मौमद शमी भी हो सकते हैं, तो बहुत सारी चीज के लिए शिखर धवन से आगे फाइनली निकल जाएंगे, तो बहुत सारे प्रेडिक्शन्स हैं जो आप दाफा न्यूस पे कर सकते हैं, पर केके आर के लिए ये मौका बहुत इंपोर्टन्ट है, क्योंकि पांच मैचिस वो अल्रेडी खेल चुके हैं, और इसके बाद बह सब्सक्राइब करें, और हमारे फेस्बुक और इंस्सेगाम पेज को भी जरूर फॉलो करें